Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम विश्व की जो प्रमुख जल संधियां हैं, यानी कि स्ट्रेट है जो, इनसे रिलेटेड टॉप थर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं, क्योंकि इन जल संधियों से रिलेटेड डेफिनेटली एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इंपॉर्टेंट जल संधियों को हम डिस्कस करेंगे। यदि आप लोगों को इस वीडियो की PDF चाहिए तो आप हमारे इस मोबाइल एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसमें आप लोगों को डेली क्विज, फ्री PDF और पर डे के करंट अफेयर का ऑडियो भी मिल सकेगा। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि स्ट्रेट यानी कि जल संधि ये होती क्या है। तो जल संधि कहने का मतलब है कि जहाँ दो जलभाग मिलते हैं और दो थल भाग अलग होते हैं, वहाँ जाकर के स्ट्रेट यानी कि जल संधि का निर्माण होता है। इसे हम समझ लेते हैं पहले क्वेश्चन से। अंडमान सागर और जावा सागर, यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है। अंडमान सागर और जावा सागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो इसका राइट आंसर है मलक्का जल संधि। यदि आप मैप में देखेंगे तो इंडिया के नीचे स्थित है श्रीलंका और श्रीलंका के नीचे में स्थित है मलेशिया और इंडोनेशिया। तो कौन से दो भूभाग अलग हो रहे हैं? मलेशिया और इंडोनेशिया। कौन से दो जलभाग मिल रहे हैं? तो ऊपर है अंडमान सागर। यदि अंडमान सागर की जगह बंगाल की खाड़ी लिखा है तो भी ये सही है। अंडमान सागर और नीचे जावा सागर, ये दोनों मिल रहे हैं और दो भूभाग अलग हो रहे हैं, तब जाकर के मलक्का स्ट्रेट का निर्माण होता है। तो अंडमान और जावा सागर इन्हें जोड़ता है मलक्का स्ट्रेट, मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच स्थित है। फिर अगला है पाक जल संधि, ये किसे किसे जोड़ती है? तो पाक जल संधि जो कि मन्नार और बंगाल की खाड़ी को जोड़ती है। यदि आप मैप में देखेंगे तो ये है इंडिया का मैप और ये स्थित है श्रीलंका। इन दोनों के बीच में स्थित है पाक स्ट्रेट। तो ये किन दो भूभाग को अलग कर रही है? भारत को और श्रीलंका को। किन दो जलभाग को जोड़ रही है? तो मन्नार की खाड़ी और बंगाल की खाड़ी को जोड़ रही है। तब जाकर के यहाँ पाक जल संधि का निर्माण होता है भारत और श्रीलंका के बीच। मरमरा सागर और एजियन सागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि करंट से भी रिलेटेड है। तो मरमरा सागर और एजियन सी को डार्डनेल्स जल संधि जोड़ती है। यदि आप मैप में देखेंगे तो यह है तुर्की। तुर्की ये ऐसा देश है जो कि एशिया महाद्वीप के अंतर्गत भी आता है और यूरोप महाद्वीप के अंतर्गत भी आता है। ये जो हिस्सा है तुर्की का जो कि एशिया महाद्वीप के अंतर्गत आता है, इसे हम कहते हैं अनातोलिया। जबकि तुर्की का जो सबसे बड़ा शहर है इस्तांबुल, ये आता है यूरोप महाद्वीप के अंतर्गत। तो यहाँ हम जिस स्ट्रेट की बात कर रहे हैं that is Dardanelles strait. तो इससे कौन से दो जलभाग मिल रहे हैं? मरमरा सागर और एजियन सागर। और इन दोनों के बीच में ये जो आप छोटा सा देख रहे हैं यही है डार्डनेल्स स्ट्रेट। तो डार्डनेल्स स्ट्रेट मरमरा सी और एजियन सी को जोड़ रहा है, जबकि थोड़े ऊपर यदि आप देखेंगे ब्लैक सी के पास तो ये ब्लैक सी और ये मरमरा सी, इन दोनों के ही बीच में एक स्ट्रेट है जिसका नाम है बॉस्पोरस स्ट्रेट। तो यहाँ से आप लोगों को दो स्ट्रेट के नाम याद हो गए, बॉस्पोरस और डार्डनेल्स। आगे हम इसका रिवीजन भी कर लेंगे। तो जल संधि का नाम है डार्डनेल्स, मरमरा और एजियन सी को जोड़ता है, तुर्की के पास स्थित है। दक्षिणी चीन और फिलीपींस को कौन सी जल संधि जोड़ती है? लुजोन जल संधि। यदि आप देखेंगे तो यह ताइवान, यह है लुजोन, इनके बीच में ये जो आप देख रहे हैं यही है लुजोन जल संधि। देखिए हर जल संधि इंपॉर्टेंट नहीं है, कम से कम 15 से 18 जल संधि इस वीडियो में इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोगों को याद होनी ही चाहिए। जो भी इंपॉर्टेंट है उसके आगे मैं स्टार लगा दूंगी। तो अभी के जो हमने स्टार्टिंग के तीन जल संधि डिस्कस किए हैं वह इंपॉर्टेंट है। काला सागर और मरमरा सागर किस जल संधि से संबंधित है? तो ये है बॉस्पोरस स्ट्रेट से, अभी हमने डिस्कस किया है। देखिए ये है बॉस्पोरस स्ट्रेट जिसके माध्यम से ब्लैक सी और मरमरा सी मिल रहे हैं। इसके नीचे यदि आप आएंगे तो ये है डार्डनेल्स स्ट्रेट जिससे कौन मिल रही है? मरमरा सी और नीचे एजियन सी। तो कनेक्ट करके यहाँ आप लोगों को दो स्ट्रेट के नाम याद रखने हैं, बॉस्पोरस और डार्डनेल्स। फिर अगला है डेविस जल संधि, ये किसे जोड़ती है? तो ये बेफिन की खाड़ी और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। यदि आप लोकेशन में देखेंगे तो ये तो है ग्रीनलैंड, बाकी ये वाला जो हिस्सा है नॉर्थ अमेरिका का और यहीं स्थित है कनाडा। तो ये जो डेविस स्ट्रेट है किसे किसे अलग कर रही है? ग्रीनलैंड को और कनाडा को, और किसे जोड़ रही है? तो बेफिन की खाड़ी और यहाँ ऐसा आकार की आकृति में जो अटलांटिक महासागर है इन्हें ये कनेक्ट कर रही है। तो इसकी लोकेशन आप लोगों ने देख ली। जल संधि का नाम है डेविस, किसे जोड़ती है? तो बेफिन की खाड़ी और अटलांटिक महासागर को। किसे अलग करती है? ग्रीनलैंड और कनाडा को। फिर अगला है सेंट लॉरेंस खाड़ी और अटलांटिक महासागर किस जल संधि से जुड़े हुए हैं? बेलेद्वीप जल संधि से। हालांकि ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इसकी लोकेशन आप देख सकते हैं जो कि कुछ यहाँ कनाडा के पास स्थित है। तो ये किसे किसे जोड़ रही है? सेंट लॉरेंस खाड़ी और अटलांटिक को। कनाडा के पास इसकी भौगोलिक स्थिति है। बेरिंग सागर और यहाँ होना चाहिए आर्कटिक सागर, इन्हें कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो इसका नाम है बेरिंग जल संधि। इसकी लोकेशन यदि आप देखेंगे तो अभी जो हमने डिस्कस किया है ये तो है अलास्का वाला एरिया और ये ग्रीनलैंड है जिसके बारे में अभी हमने डिस्कस किया था। बेफिन की खाड़ी कुछ यहीं स्थित है। तो अलास्का जो कि ये नॉर्थ अमेरिका का हिस्सा है। फिर यदि आप रशिया वाला एरिया देखेंगे तो रशिया का वह हिस्सा जो कि एशिया महाद्वीप के अंतर्गत आता है यह कहलाता है साइबेरिया। तो इसी साइबेरिया और अलास्का इनके बीच में स्थित है बेरिंग स्ट्रेट, जिसके माध्यम से ये दोनों महाद्वीप अलग होते हैं और कौन से दो सागर मिलते हैं? प्रशांत और आर्कटिक महासागर। यदि प्रशांत की जगह बेरिंग सागर लिखा है तो वह भी सही है। तो इसे आप रिवाइज कर सकते हैं। इसकी भौगोलिक स्थिति अलास्का और रशिया के बीच स्थित है। किसे अलग करती है? बेरिंग सागर और आर्कटिक सागर को।
तस्मान सी और जावा सागर ये दोनों किस जल संधि से संबंधित हैं? तो ये है फोबेक्स जल संधि से। हालांकि ये भी उतना नहीं पूछा जाता है एग्जाम में, तब भी आप देख सकते हैं फोबेक्स जल संधि जो कि जावा सागर और तस्मान सागर को कनेक्ट कर रही है और इसकी जो भौगोलिक स्थिति है ये न्यूजीलैंड के पास स्थित है। फिर अगला है उत्तरी अटलांटिक और आर्कटिक महासागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो इसे कनेक्ट करती है डेनमार्क जल संधि। ये इंपॉर्टेंट है। इसकी लोकेशन यदि आप देखेंगे तो अभी हमने ग्रीनलैंड के बारे में डिस्कस किया था और ये स्थित है आइसलैंड। आइसलैंड जो कि अटलांटिक महासागर जो कि ऐसा आकार की आकृति में है, यही ये स्थित है उत्तरी अटलांटिक में। तो इसी आइसलैंड और ये जो आप देख रहे हैं ग्रीनलैंड, इन दोनों के ही बीच में स्थित है डेनमार्क। इसकी लोकेशन कहाँ हो गई? ग्रीनलैंड और आइसलैंड के पास है। किसे जोड़ रही है? उत्तरी अटलांटिक और आर्कटिक महासागर को। फिर अगला है, देखिए यहाँ भी टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ साउथ चाइना सी की जगह होना चाहिए तानुना सी। ये सभी मैं PDF में मॉडिफाई कर दूंगी। तो पूछा जा रहा है तानुना और जावा सी ये किस जल संधि से संबंधित हैं? तो ये है कारीमाटा जल संधि से। इसकी यदि आप लोकेशन देखेंगे तो अभी जो हमने मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच डिस्कस किया था मलक्का स्ट्रेट, ये तो आप लोगों को याद ही है। यहाँ हम बात कर रहे हैं स्ट्रेट ऑफ कारीमाटा की। तो इससे कौन से सागर मिल रहे हैं? जावा सागर और कौन सा मैंने बताया है? तानुना सागर। इसकी लोकेशन इंडिया इंडोनेशिया के पास स्थित है। इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो ये भी इंपॉर्टेंट है, इसे कनेक्ट करती है डोवर जल संधि। इसके बारे में करंट अफेयर में हम लोगों ने कई बार डिस्कस भी किया है। तो ये जो आप देख रहे हैं फ्रांस और ये है ब्रिटेन। ब्रिटेन और फ्रांस के बीच में स्थित है डोवर स्ट्रेट। इंग्लिश चैनल की लोकेशन कुछ यहीं स्थित है। तो ये जो डोवर स्ट्रेट है इसी के माध्यम से इंग्लिश चैनल और नॉर्थ सी ये मिलते हैं और ब्रिटेन और फ्रांस ये अलग होते हैं। तो इसकी लोकेशन कहाँ स्थित है? इंग्लैंड और फ्रांस के बीच। इंग्लैंड वही ब्रिटेन एक ही बात है। तो ये इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर को कनेक्ट करती है डोवर जल संधि। फिर अगला है जावा सागर और सेलिबीज सागर ये किस जल संधि से जुड़े हुए हैं? तो ये मकास्कार जल संधि से जुड़े हुए हैं। इसके लिए आप लोकेशन देखेंगे तो इंडोनेशिया का ही एक द्वीप है जिसे हम सुलावेसी द्वीप के नाम से जानते हैं और एक है बोर्नियो द्वीप। तो ये जो मकास्कार जल संधि है ये इन दो थल भाग को अलग कर रही है और कौन से दो जल भाग को जोड़ रही है? तो इससे सेलेप्सी और जावा सी ये मिल रहे हैं और बोर्नियो सुलावेसी ये अलग हो रहे हैं, तब जाकर के मकास्कार स्ट्रेट का निर्माण होता है। और इसी सुलावेसी द्वीप में हाल ही में लगभग पैंतालीस हजार साल पुरानी पेंटिंग भी खोजी गई है जो कि करंट से रिलेटेड है।
अगला है हडसन की खाड़ी और अटलांटिक महासागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो ये हडसन जल संधि के माध्यम से जुड़ती है। इसकी लोकेशन यदि आप देखेंगे तो ये तो अब आप लोगों को रट चुका होगा डेविस स्ट्रेट, जिसके माध्यम से ये कनाडा और ग्रीनलैंड ये अलग होते हैं, और बेफिन की खाड़ी और लेब्राडोर सी ये मिलते हैं डेविस स्ट्रेट के माध्यम से। अभी हम क्या डिस्कस करने जा रहे हैं? हडसन की खाड़ी और अटलांटिक महासागर को। तो हडसन की खाड़ी आप देख सकते हैं, ये है हडसन की खाड़ी और ये जो पूरा है ये है अटलांटिक महासागर। इसे कौन सा स्ट्रेट जोड़ रहा है? तो ये है हडसन स्ट्रेट। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जापान सागर और प्रशांत महासागर किस जल संधि से जुड़े हुए हैं? तो ये जुड़े हुए हैं सुगारू जल संधि से। इसकी यदि आप लोकेशन देखेंगे तो कौन से दो जल भाग मिल रहे हैं? ये है जापान, ये है रशिया। तो ये है जापान सागर और ये है पैसिफिक ओशन, यानी कि प्रशांत महासागर और जापान सागर, ये मिल रहे हैं। तब जाकर के किस स्ट्रेट का निर्माण हो रहा है? सुगारू स्ट्रेट का। इसकी लोकेशन जापान के पास है, आप लोगों ने देख ली है। फिर अगला है भूमध्य सागर यानी कि मेडिटेरियन सी और अटलांटिक महासागर को जोड़ने वाला जो स्ट्रेट है, इसका नाम क्या है? तो ये है जिब्राल्टर स्ट्रेट। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये तो आप लोगों को याद ही होगी। तो ये है पूरा यूरोप का हिस्सा और ये जो है पूरा, ये है अफ्रीका का हिस्सा। यूरोप महाद्वीप में ये जो देश है इसका नाम है स्पेन और अफ्रीका महाद्वीप में ये स्थित है मोरक्को। तो स्पेन और मोरक्को इन दोनों के ही बीच में स्थित है जिब्राल्टर स्ट्रेट, जिसके माध्यम से यूरोप महाद्वीप और ये अफ्रीका महाद्वीप ये दोनों अलग हो रहे हैं। और ये किसे जोड़ रहा है? तो ये जो भूमध्य सागर है यानी कि मेडिटेरियन सी और इधर है अटलांटिक महासागर, ये दोनों मिल रहे हैं। लाल सागर और अरब सागर ये किस जल संधि से जुड़े हुए हैं? तो ये बाबे मंडल जल संधि से जुड़े हुए हैं। अब ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। इसकी यदि आप लोकेशन देखेंगे तो ये है लाल सागर और ये जो आप हिस्सा देख रहे हैं ये है हॉर्न ऑफ अफ्रीका का, जिसके अंतर्गत कुल चार कंट्रीज आती हैं। इसी के पास ये जो आप देख रहे हैं ये है बाबे मंडल। तो बाबे मंडल जो कि यहाँ आप देख सकते हैं यमन, जिबूती इन्हें अलग कर रहा है और किन्हें जोड़ रहा है? तो लाल सागर और अरब सागर, इन दोनों को ये कनेक्ट कर रहा है। फिर अगला है प्रशांत और दक्षिणी अटलांटिक महासागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? मैगलन जल संधि। आप लोगों ने साउथ अमेरिका का लोकेशन तो देखा ही है। तो साउथ अमेरिका का ये जो निचला हिस्सा है इसे हम क्या कहते हैं? इसे कहा जाता है टेरा डेल फ्यूगो द्वीप। ये कुछ इस तरह से होता है। तो इसी टेरा डेल फ्यूगो द्वीप के इस तरफ यदि आप देखेंगे तो ये है अटलांटिक महासागर, ऐसा आकार की आकृति में आप लोगों को याद है। और चिली से होते हुए कुछ यहाँ स्थित है पैसिफिक ओशन। तो यहाँ अटलांटिक ओशन और पैसिफिक ओशन ये दोनों जुड़ रहे हैं, चिली के पास इसकी लोकेशन है। मैक्सिको की खाड़ी और अटलांटिक महासागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? फ्लोरिडा जल संधि। आप लोगों ने नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका की लोकेशन तो देखी ही होगी, दोनों के बीच में स्थित है पनामा स्ट्रेट। इसी लोकेशन को आप लोगों को जूम करके देखना है जहां ये नॉर्थ अमेरिका खत्म होता है। तो यदि आप देख पा रहे हैं तो नॉर्थ अमेरिका जहां ये खत्म हो रहा है यही स्थित है मैक्सिको की खाड़ी। तो ये जो मैक्सिको की खाड़ी है ये अटलांटिक महासागर जो कि एस आकार की आकृति में आप लोगों ने अभी ही देखा है, ये यहाँ स्थित है। तो मैक्सिको की खाड़ी और अटलांटिक महासागर ये दोनों जुड़ रहे हैं फ्लोरिडा स्ट्रेट के माध्यम से। कौन से दो भूभाग अलग हो रहे हैं? तो ऊपर फ्लोरिडा, नीचे क्यूबा, तब जाकर के यहाँ फ्लोरिडा स्ट्रेट का निर्माण होता है। तस्मान सागर और दक्षिणी सागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो इसे जोड़ती है बास जल संधि। यहाँ इसका मैप नहीं लगा पाई हूँ, तब भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ। जैसे कि आप लोगों ने भारत के नीचे श्रीलंका की लोकेशन देखी है, वैसे ही ऑस्ट्रेलिया के नीचे में स्थित है, ये है तस्मानिया। तो ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया ये दोनों जहाँ अलग होते हैं किस स्टेट के माध्यम से? बास स्ट्रेट के माध्यम से। तो कौन से दो जल भाग मिलते हैं यहाँ? तस्मान सी और साउथ सी, ये दोनों जाकर के मिलते हैं। ऑस्ट्रेलिया के पास इसकी लोकेशन है। कुक जल संधि किस महासागर से संबंधित है? दक्षिणी प्रशांत महासागर से। तो देखिए प्रशांत महासागर का ही जो दक्षिणी हिस्सा है यही तो स्थित है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड का ये जो ऊपरी हिस्सा है और ये दक्षिणी हिस्सा है, इन दोनों के ही बीच में एक स्ट्रेट है जिसे हम कुक स्ट्रेट के माध्यम से जानते हैं। आप देख सकते हैं न्यूजीलैंड का ऊपरी हिस्सा और निचला हिस्सा कुक स्ट्रेट इसके बीच में स्थित है। जावा सागर और हिंद महासागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो इसे सुंडा जल संधि जोड़ती है। इसकी लोकेशन आप देख सकते हैं। देखिए ये इंडोनेशिया के पास स्थित है। तो ये है जावा सी और ये है इंडियन ओशन, इन्हीं के बीच में सुंडा स्ट्रेट स्थित है। पूर्वी चीन सागर और प्रशांत महासागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो इसे टोकरा जल संधि जोड़ती है। ये भी एग्जाम में हालांकि नहीं पूछा गया है, तब भी आप देख सकते हैं पूर्वी चीन सागर, देखिए इसकी, इसका भी मैप लगाना भूल गई मैं। पूर्वी चीन सागर और प्रशांत महासागर को जोड़ने वाली जल संधि है टोकरा जल संधि। मैक्सिको की खाड़ी और कैरिबियन सागर को जोड़ने वाली जल संधि का नाम है यूकाटन जल संधि। मैक्सिको और क्यूबा के पास इसकी लोकेशन है और मैक्सिको कहाँ स्थित है? नॉर्थ अमेरिका में। तो यदि आप देखेंगे ये है मैक्सिको और ये है यूकाटन जल संधि जो कि इसे कैरिबियाई सी से कनेक्ट कर रही है। अगला है एड्रियाटिक सी और आयोनियन सी, ये किस जल संधि से जुड़े हैं? ये ओरंटो जल संधि से जुड़े हैं। आप लोगों ने मेडिटेरियन सी की लोकेशन तो देखी ही है, तो मेडिटेरियन सी में ही यदि आप नोटिस करेंगे तो ये है स्ट्रेट ऑफ ओरंटो और इसी स्ट्रेट ऑफ ओरंटो के माध्यम से एड्रियाटिक सी और आयोनियन सी ये दोनों कनेक्ट हो रहे हैं।
अगला है, आयरिश सागर और अटलांटिक महासागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो इसे नॉर्थ चैनल जल संधि कनेक्ट करती है। तो आप लोगों ने ब्रिटेन की लोकेशन देखी है और फ्रांस की लोकेशन, दोनों के बीच में कौन सा स्ट्रेट है? Dover Strait. अब इसी ब्रिटेन को यदि आप गौर करेंगे तो ये इसके चार राज्य हैं, ब्रिटेन और इसके पास स्थित है स्कॉटलैंड और भी नॉर्थ आयरलैंड ये भी स्थित है। तो इसे ही यदि आप थोड़ा जूम करेंगे तो ये तो है स्कॉटलैंड और ये है नॉर्थ आयरलैंड, इन्हीं दोनों के बीच में स्थित है नॉर्थ चैनल। फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी के बीच में स्थित है हॉर्मुज स्ट्रेट, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो यदि आप लोकेशन देखेंगे, ये है हॉर्मुज स्ट्रेट और इधर है पर्शियन गल्फ, इधर है गल्फ ऑफ ओमान। तो इसी पर्शियन गल्फ के पास ही ईरान का एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम है फरजाद फरजाद बी गैस फील्ड, ये चर्चे में रहा, जिससे हाल ही में भारत को बाहर कर दिया गया है। आराफुरा सागर और पापुआ की खाड़ी किस जल संधि से संबंधित है? टॉरस स्ट्रेट से। यदि आप लोगों ने ऑस्ट्रेलिया का मैप देखा है तो ऑस्ट्रेलिया के ऊपर में स्थित है पापुआ न्यू गिनी। तो ये है पापुआ न्यू गिनी की खाड़ी और ये है आराफुरा सी, ये दोनों मिल रहे हैं और पापुआ न्यू गिनी और ऑस्ट्रेलिया ये अलग हो रहे हैं, तब जाकर के यहाँ टॉरस स्ट्रेट का निर्माण हो रहा है। तो ये थे विश्व की प्रमुख जल संधियों से रिलेटेड तीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिसमें कि बीस प्लस तो इम्पोर्टेंट थे ही। इसकी PDF आप लोगों को मिल जाएगी, आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो आज के लिए इतना ही, thank you so much.